आज के इस वीडियो में हम आंजनेय के आह्वान सर्ग को पढ़ेंगे। कवि का कथन है कि भगवत महिमा से भी अधिक सुखद होती है भक्तों की महिमा। वास्तव में भगवान का गुणगान भी भक्तों की चर्चा के माध्यम से ही होता है। भक्त ही भगवान की बार बार चर्चाएं करते हैं और एक दिन ऐसा आता है कि भगवान से भी अत्यधिक लोकप्रिय हो जाता है। इसलिए यह सही है कि भक्तों की महिमा भगवान से भी कहीं अधिक ऊपर होती है। सबसे विचारणीय तथ्य यह है कि हनुमान की चर्चा आते ही राम की चर्चा स्वयं आ जाती है। जैसे तितलियों की चर्चा के साथ फूलों की चर्चा अपने आप आ जाती है। संकेत यह है कि राम और हनुमान मानो सांस और प्राण की तरह एक हो चुके हैं। जैसे प्राण के बिना शरीर की कल्पना नहीं हो सकती, जल के बिना नदी का कोई अस्तित्व नहीं हो सकता, ठीक उसी तरह ना तो हनुमान के बिना राम की चर्चा हो सकती है और ना ही राम के बिना हनुमान की। इन समस्त स्थितियों को विचार कर ही लेखक ने भी श्री हनुमान की जय गाई है। इस तरह यहाँ कवि स्वयं को ही कलयुग के उद्धार के लिए हनुमान का दूत मान लेता है, जैसे त्रेता में श्री राम के लिए हनुमान स्वयं दूत बन गए थे। हनुमान में अपने मन को पूरी तरह रमा देने के बाद लेखक को अपना पराया की स्थिति समाप्त हुई सी लगी और वह हनुमानमय हो गया। जैसे कि जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। वही स्थिति यहाँ लेखक की भी हो चुकी है। इस मानव जीवन का सबसे बड़ा शत्रु व्यक्ति का अहंकार होता है, क्योंकि वही उसे सही मार्ग पर नहीं आने देता। हनुमान के भक्त अपना अहंकार नष्ट कर ही उनके प्रति समर्पित हुआ करते हैं। हनुमान अत्यंत वीर थे। सिंहनी की ताकत को भी अपने एक ही झपट्टे में रोक रखने की शक्ति हनुमान में थी। श्री हनुमान की माता भी ऐसी ही महिमामयी थी। इन्होंने शिव का मान रखा था, स्वयं पवन देव को महिमा दी थी और प्रभु राम तथा माता सीता को भी आशीष लेने के लिए उनके पास जाना पड़ा था। इसलिए लेखक ने हनुमान और हनुमान जननी दोनों का एक स्वर में आवाहन किया है। हनुमान जैसा पुत्र पाने के लिए अंजनी ने बारह वर्षों की घोर तपस्या की थी। अंजनी सुत आजीवन ब्रह्मचारी रहे और वस्त्र के नाम पर लंगोट धारण करते रहे। स्वर्ण वर्ण हनुमान देखने से ही प्रवीर से दिखते हैं और भक्तों के दुख कलेश को हर लेने की अतुल क्षमता रखते हैं। भौहें आक्रोश सनी है। श्री हनुमान का बाहरी स्वरूप चाहे जैसा हो, उनकी जाति से उनका गुण बहुत बड़ा है। जगत में गुणवानों की ही कद्र होती आई है। हनुमान की कद्र अथवा पूजा उनके सद्गुणों के कारण ही आज तक होती आई है। वे मंगलदायक, बुद्धिदायक तो हैं ही, साथ ही साथ एकांत समर्पित भक्तों के भी भक्त हैं। वैसे तो उनका बचपन अत्यंत ही शरारत में बीता। इसी चंचलता के कारण उन्हें शाप भी मिला था कि जब तक उन्हें कोई याद न दिलाए तब तक वे स्वयं अपने शक्ति का आभास नहीं कर सकते। निवेदन पर वे अपने पराक्रम दिखला सकते हैं। धीर, वीर, गंभीर का स्वभाव ऐसा ही होता है।